पौधे के विभिन भाग वह उनके कार्य है मैं श्रेष्ठ हूँ नहीं मैं श्रेष्ठ मैं एक पौधे का सबसे श्रेष्ठ भाग हूँ क्योंकि मैं पौधे को भूमी में जमाए रखती हूँ यह देखो मेरी जड़ों पर ये मूल रोम है जो मिट्टी से पानी और उसमें घुले खनेज लवनों को सोख कर पौधे के विभिन भागों तक महुचाती हूँ मेरी ही वजह से तुम सब भाग जीवित हो मैं बाहर से दिखाई नहीं देती तो क्या हुआ यदि मैं अपना कार्य ठीक से ना करूँ तो पौधा कभी जीवित नहीं रह सकता तुम अपनी जगह सही हो परन्तु तुमसे भी ज्यादा जरूरी भाग मैं हूँ किसी भी पौधे का सबसे लंबा भाग मैं हूँ मुझमें से ही शाखाएं निकलती हैं और उन पर पत्ती, फूल और फल लगते हैं मैं तुम्हारे द्वारा सोखा हुआ जल वक्खनिच्पदार्थ अपनी नलिकाओं से पत्तियों तक पहुचाता हूँ और पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन, तुम सब तक पहुचाता हूँ यदि मैं अपना कारे ठीक से ना करूँ, तो तुम सब भूखे मर जाओगे मैं किसी भी पौधे में सबसे ज्यादा संख्या में पाई जाती हूँ मैं अपने असंख्या छिद्रों से जिन्हें पर्ण रंधर भी कहते हैं मैं वायू मंडल से कार्बन डायॉकसाइड ग्रहन कर भूमी से मिले जल, लवणों वा अपने हरे रंग के क्लोरोफिल नामक वर्ण का प्रयोग करते हुए सूर्य के प्रकाश की उपस्तिती में तुम सब के लिए भोजन बनाती हूँ जिसे प्रकाश संशलेशन कहती है इसी भोजन को तुम सब अलग-अलग रूप में संचित कर रखते हो मैं वायू मंडल को शुद्ध रखने में भी साहयक हूँ मैं इतना सब करती हूँ तुम्हारे लिए तो बताओ क्या मैं सबसे शेष्ट नहीं हूँ पत्ती तुम भी बहुत काम करती हो पर हम भी कुछ कम नहीं है अब मुझे ही ले लो मैं तुम सबसे बात में इस पौधे पर आया हूँ परंतु मेरी भी एक अपनी पहचान है मैं तुम सबसे अधिक आकरशक भाग हूँ मेरा रंग और मेरी सुगंद आसपास से कितने जीवों को आकरशित करती है यह देखो यह हरे हरे मेरे बाया दल है यह कली और उसके अंदर के सभी भागों को सुरक्षित रखते है मेरी इन रंगीन पंखुडियों को दल कहते है और यह देखो यह पुंके सर तथा स्त्री के सर है इन सभी के सायोग से मैं आगे फलवा बीच बनाता हूँ जिन से नए पौधे उगते है अच्छा परकत बाबा आपी बताओ हम सब में से सबसे जरूरी भाग को सा है अरे बच्चों तुम सब बेकार की बात पर लड़ रहे हो तुम सब में से सबसे जरूरी भाग कोई एक नहीं है तुम सब ही अपनी अपनी जगह पर बहुत जरूरी हो एक दूसरे के बगएर तुम्हारा कोई अस्तित्व नहीं तुम सब एक दूसरे के पूरक हो जब तुम एक साथ मिलकर काम करोगे तभी एक अच्छा और स्वस्त पौधा बन पाएगा और उसका विस्तार हो पाएगा तो इसलिए लड़ना बंद करो और अपने अपने काम पर लगो